दोस्तों, अगर आप यूज़ करते हो realme Narzo n53 का फ़ोन और आप अपने फ़ोन में नंबर को कॉपी करना चाहते हैं या आपके फ़ोन में नंबर शो नहीं हो रहा, जो कॉन्टैक्ट नंबर है शो नहीं हो रहा है, नंबर को एक्सपोर्ट इंपोर्ट करना है, तो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को इस छोटे से वीडियो में बताने वाला हूं। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बहुत ही आसान है दोस्तों। सबसे पहले आपको कॉन्टैक्ट नाम से एक एप्लीकेशन मिल जाएगा, इसको आपको ओपन करना है। जैसे कॉन्टैक्ट नाम से एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो लेफ्ट साइड में आप लोगों को एक ऑप्शन मिलता है एक्सपोर्ट टू फाइल का। आप लोग देख सकते हैं सेकंड ऑप्शन है एक्सपोर्ट टू फाइल का लेफ्ट साइड में। अभी फर्स्ट टाइम आप लोगों को एक्सपोर्ट टू फाइल पर क्लिक करना है और जैसे इस ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तीन चार ऑप्शन आपको शो होंगे। ईमेल आईडी आपकी शो होगी और सिम शो होगा, सभी को सेलेक्ट कर लेना है और right side export to VCF file पर क्लिक कर देना है ताकि इनमें का जो सारा नंबर है हम यहाँ पे फाइल मैनेजर के अंदर सेव कर सकें, कॉपी कर सकें। तो सारा नंबर यहाँ पे हम पहले फाइल मैनेजर में ला देंगे, इसका नाम हम चेंज कर देते हैं फाइल का और सेव पर क्लिक कर देते हैं। ये फाइल मैनेजर में आपका एक्सपोर्ट हो जाता है सारा नंबर, मतलब कॉपी हो जाता है। इसके बाद हम इंपोर्ट करेंगे। इंपोर्ट करने के लिए राइट साइड आप लोगों को ऊपर की तरफ इंपोर्ट फ्रॉम फाइल का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, ये पूछता है आप कहाँ पे इंपोर्ट करना चाहते हैं, कहाँ पे सेव करना चाहते हैं। तो जिस ईमेल आईडी में आप सारा नंबर सेव करना चाहते हैं उस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप उस ऑप्शन पे क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद वो देख सकते हैं वीसीएफ फाइल है यहाँ पे one two three four five नाम से, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये सेलेक्ट हो जाता है और इसके बाद वो जो सारा नंबर फाइल मैनेजर में था वो सारा नंबर अब इस ईमेल आईडी में इंपोर्ट हो जाता है, कॉपी हो जाता है। तो इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं।